Hello friends, welcome to Agrawal Cooking Classes. I am Sejal Agrawal. Friends, आज मैं आपके साथ चाय के साथ ही नाश्ते मतलब ही shakkarpare की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है, खासकर ये बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं shakkarpare बनाना। फ्रेंड्स, shakkarpare बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक भगोना ले लिया है और उसके अंदर मैं ये चीनी ली हुई है एक कप। उसके बाद इसी के अंदर हम डालेंगे एक कप घी, ये प्योर घी है। ये मैंने कप से ही मेजर कर कर लिया है। अगर आपके पास कप्स अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी कटोरी या कोई भी बर्तन से भी इसको नाप सकते हो। इसी के अंदर हम डालेंगे एक कप दूध। अब इसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप मतलब पौन कप पानी। फ्रेंड्स, मैंने एक कप दूध और थ्री फोर्थ कप पानी लिया है। आप पूरा पौने दो कप दूध ले सकते हो या पूरा पौने दो कप पानी भी आप ले सकते हो। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसको गरम करेंगे। फ्रेंड्स, इसे हमको चीनी जो हमने डाली है वो पूरी पिघल जाए और एक उबाल आने तक इसे हमको पकाना है। इसमें हमने चीनी, दूध, पानी और घी ये सब चीज़ें मिक्स की हुई है। अब चीनी पिघल जाए और एक उबाल आ जाए तब तक इसे हम गरम करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें उबाल आ, उबाल आने लग गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक उबाल आने के बाद इसे हम गैस बंद कर कर ठंडा होने देंगे। इसे हम ठंडा होने देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मिश्रण है वो ठंडा हो गया है। अब इसे हम एक परात में निकाल लेंगे जिसमें हमें आटा लगाना है। अब इसे हम परात में निकाल लेते हैं पूरा। ये बहुत ही टेस्टी और अच्छे बनते हैं। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करना और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो आप अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ मेरी रेसिपीज़ ज़रूर शेयर करना। देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें हम डालेंगे दो टीस्पून के करीब नमक। नमक डालने से जो शक्कर पारे हैं वो और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब इसमें उसी कप से हम थोड़ा-थोड़ा मैदा मिक्स करेंगे।
मैंने एक कप मैदा डाला है और एक कप मैदा हम डालेंगे। धीरे धीरे मैदा मिक्स करते जाना है और इसका हमें मीडियम से कड़क आटा लगाना है। अभी मैंने इसमें तीन कप के करीब आटा डालकर ये आटा लगाया है, लेकिन ये थोड़ा सा नरम ही लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसा मीडियम टू कड़क आटा हमको लगाना है। इसके लिए टोटल मुझे पाँच कप मैदा लगा है। अगर आपको मैदे, पूरे मैदे का नहीं बनाना है तो आप गेहूँ का आटा आधा और आधा मैदा ऐसा भी ले सकते हो। अब इसे हम थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। 10 से 15 मिनट बाद आटे की छोटी छोटी सी मीडियम लोई बनाकर इसे हमको बेल लेना है। इसकी जो रोटी हम बेलेंगे ये थोड़ी सी मोटी ही बेलनी है और इसको हम शक्करपारे के जैसे कट कर लेंगे छोटे छोटे। पहले कढ़ाई में हमको तेल थोड़ा सा गर्म करने के लिए रखना है। ये जो शक्करपारे हम बनाएंगे इसे कट तलने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने शक्करपारे कट कर कर रख लिए हैं। अब एक कढ़, कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखा है। ये तेल थोड़ा सा गरम हो जाए, बहुत ज़्यादा भी गरम नहीं करना है और बहुत कम भी नहीं। अगर कम गरम तेल रहा तो ये शक्करपारे में तेल भर जाएगा। और अब ये हम धीरे धीरे से ये तलने के लिए कढ़ाई में डालेंगे। ये शक्करपारे तलते वक्त हमको मीडियम फ्लेम ही रखना है, क्योंकि अगर हमने तेज़ आंच पर इसे तले तो वो शक्करपारे ऊपर से तो तल जाएंगे, लेकिन अंदर से वो कच्चे रह जाएंगे। इसलिए मीडियम टू मतलब कम से थोड़ा मीडियम के बीच में हम इसको रखेंगे। धीमी आंच पर ही इसे तलना है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स, और अभी तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसी तरह से ये शक्करपारे सारे बाकी बचे हुए शक्करपारे भी कट करके हमको तलने हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये कितना सुंदर कलर आया है शक्करपारों का। बिल्कुल ऐसे ही सुनहरे कलर पर इसे तलना है। अब इसे हम निकाल लेंगे।
अच्छे से इसका तेल पूरा निकाल लेना है। बहुत ही अच्छे लग रहे हैं हमारे शक्कर पारे। इसी तरह से हमें सारे शक्कर पारे तल लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे शक्कर पारे तल लिए हैं। ये शक्कर पारों का कलर बहुत ही अच्छा आया है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बने हैं। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स। आपने इतना टाइम निकाल कर मेरी रेसिपी देखी, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you, bye.